NSP scholarship apply करने के लिए नए या फिर रिन्यूअल एप्लीकेशन कब स्टार्ट होने वाले हैं, ये कई सारे लोगों का मेरे को क्वेश्चन आ रहा था। तो आज की इस वीडियो में आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ है NSP Scholarship के बारे में। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और जो लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करें चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। कई सारे स्टूडेंट्स मेरे को पूछ रहे हैं कि NSP Scholarship के बारे में कुछ अपडेट दो, नई NSP Scholarship और रिन्यूअल स्कॉलरशिप हम लोगों को कब ऑनलाइन डालने का जो है ना एप्लीकेशन जो है ना ओपन होने वाले हैं, थोड़ा उसका एक अपडेट दे दो। तो फाइनली आप लोगों के लिए अपडेट लेकर आया हूँ। ऐसा सुनने में आया है कि NSP Scholarship को जल्द ही जो है ना सरकार ओपन करने वाली है। तो जो लोग भी NSP Scholarship को अप्लाई करने के लिए वेट कर रहे हैं तो वो लोग जो है ना अपने सारे डॉक्यूमेंट्स रेडी करके रखना। ख़ास करके जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ है, अपने आधार को बैंक से सीड करके रखना, जो एनपीसीआई होता है वो आप लोगों को ओके करके रखना है।
आपका आधार कार्ड बैंक से लिंक है या नहीं है वो पता करने के लिए।
आप लोगों को मोबाइल ओपन कर लेना है, वहाँ पे कोई भी ब्राउज़र में जो है ना आप लोगों को UIDAI search कर लेना है। सर्च करने के बाद यहाँ पे जो पहली वेबसाइट है उसके ऊपर क्लिक कर लेना। यहाँ पर कोई भी आपको लैंग्वेज जो सही लगती है वो सेलेक्ट कर लेना। कुछ इस तरीके से आपकी वेबसाइट ओपन हो जाएगी। यहाँ पे अगर आप लोग नीचे चले जाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं आधार लिंकिंग स्टेटस, नीचे देख सकते हैं बैंक लिंकिंग स्टेटस आप लोगों को दिखा रहा है। तो चेक आधार अवेलेबिलिटी बोल के आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप लोगों को एक नई वेबसाइट पे जो है नए पेज पे लेकर जाया जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को लॉगिन कर लेना है। लॉगिन का ऊपर ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे कुछ इस तरीके से आप लोगों को आपका आधार कार्ड नंबर पूछेगा और कैप्चा एंटर कर कर नीचे लॉगिन विद ओटीपी पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन विद ओटीपी पे क्लिक करते हैं तो आप लोगों को यहाँ पर एक ओटीपी चला जाएगा आपके मोबाइल नंबर पर जो आधार कार्ड से रजिस्टर है। उसके ऊपर यहाँ पे देख सकते हैं इंटर ओटीपी का ऑप्शन दिख रहा है, तो यहाँ पे क्लिक कर आप लोग ओटीपी को इंटर कर कर लॉगिन पे क्लिक करना है। तो देख सकते हैं हमारा अभी लॉगिन हो चुका है, हमारी फ़ोटो भी ऊपर आ रही है राइट टॉप कॉर्नर पे। तो इसमें से आप लोग देख सकते हैं बैंक सीडिंग स्टेटस का यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है, उसके ऊपर आप लोगों को क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं congratulations, congratulations your Aadhaar bank mapping has been done. तो यहाँ आपका आपका आधार मैपिंग हो चुका है। यहाँ पर देख सकते हैं आपका आधार नंबर भी बताएगा, बैंक का नाम भी बताएगा, किस बैंक से आपका जो है ना लिंक है। तो देख लेना, अगर पुराने बैंक से लिंक है तो उसको कैंसिल करवा कर फिर से जो है ना नए बैंक से लिंक करवा लेना। और बैंक सीडिंग स्टेटस देख लेना, एक्टिव बता रहा है, तो सारी चीज़ें यहाँ पर मेरी एक्टिव है। तो इस तरीके से आप लोग भी जो है ना करके रख लेना। तो जब भी NSP Scholarship डालने का जो टाइम आएगा तो आप लोग NSP Scholarship डाल देना। जैसे ही आपका सब कुछ ओके हो जाता है, सरकार जब पैसे भेजेगी तो डायरेक्टली आपके अकाउंट में पैसे आ जाएंगे। अगर मान लेना आपका आधार सीडिंग नहीं है तो आप लोगों को पैसे नहीं आएंगे।
अगर आप लोगों का आधार सीडिंग नहीं शो कर रहा है तो आप लोगों को सीधा बैंक चले जाना है। बैंक में आपका आधार कार्ड देना है और उनको बोलना है हमारा आधार मैपिंग या फिर आधार सीडिंग कर दो, तो वो लोग आपका आधार सीडिंग कर देंगे।
तो I hope आपको सारी चीज़ें डिटेल में समझ में आ गई होगी। रेडी रहना, कुछ दिन में NSP Scholarship online application नए और रिन्यूअल दोनों ओपन होने वाले हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करो, चैनल पर तो सब्सक्राइब करो। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.